लोकसभा चुनाव की शुरुआत हो चुकी है। दो चरणों में मतदान पूरे हो चुके हैं और अब तीसरे चरण के मतदान बेहद करीब है। और इसी से पहले कांग्रेस ने एक बड़ा असमंजस की स्थिति जो बनी हुई थी, उस असमंजस की स्थिति को सुलझा दिया है। यानी रायबरेली और अमेठी की सीट पर उम्मीदवारों के ऐलान के बाद अब भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के खेमे में खासा हलचल मची हुई है। और इसी बीच अब राहुल गांधी रायबरेली से अपना नामांकन भर चुके हैं। राहुल गांधी एकमात्र ऐसे नेता हैं जिन्होंने म्यूचुअल फंड में एक करोड़ से भी ज्यादा का निवेश किया हुआ है, लेकिन अब जो उन्होंने नामांकन भरा है इसके बाद कई सवाल खड़े होते हैं। दरअसल राहुल गांधी ने रायबरेली से अपना नामांकन भर दिया है। नामांकन के लिए हर एक नेता को पहले हलफनामा भरना होता है और अपने हलफनामे में राहुल गांधी ने जिन बातों को दिखाया है और अपनी संपत्ति से जुड़ी जानकारी रखी है, वो जानकारी हैरान कर देने वाली है। राहुल गांधी के पास महज कैश के तौर पर पचपन हजार रुपए हैं। बैंक में कुल 26 लाख रुपए डिपॉजिट है। कि राहुल गांधी जैसे कांग्रेस के बड़े नेता जिनके पास इतना पैसा होना चाहिए, आखिर राहुल गांधी की इतनी कम संपत्ति कैसे है और आखिर उनके पास इतने कम रुपए कैसे हैं। राहुल गांधी के पास कुल चल संपत्ति करीब 9 करोड़ 24 लाख रुपए है और वहीं उनके पास कुल अचल संपत्ति करीब 11 करोड़ रुपए की है। इस तरह उनके पास जो कुल संपत्ति बताई जा रही है वो बताई जा रही है करीब 20 करोड़ रुपए की। अब सोचिए, एक और तो राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा, भारत जोड़ो न्याय यात्रा जैसी बड़ी यात्राएं करी हैं और लोगों को, जनता को लुभाने की तमाम कोशिशें करी हैं, अपना खूब पैसा खर्च करा है, लेकिन वहीं राहुल गांधी की आखिर इतनी कम संपत्ति कैसे हो सकती है? आपको बता दें कि हलफनामा जब राहुल गांधी अपना भर रहे थे, जब नाम, जब नामांकन राहुल गांधी अपना भर रहे थे, तो कई तस्वीरें राहुल गांधी के नामांकन भरते हुए, कई वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहे हैं, खूब सुर्खियों में आ रहे हैं। और उसके बाद जो सबसे बड़ा सवाल उठ रहा था वो ये उठ रहा था कि आखिर राहुल गांधी की संपत्ति कितनी है। कांग्रेस के दिग्गज फायर ब्रांड नेता राहुल गांधी जैसे बड़े फायर ब्रांड नेता की कुल संपत्ति करीब 20 करोड़ रुपए की बताई गई है। अब सोचिए कि 20 करोड़ रुपए की संपत्ति जो राहुल गांधी की है, लेकिन उनके पास हाथ में जो कैश है वो महज पचपन हजार रुपए है। अब आपको क्या लगता है कि क्या राहुल गांधी की संपत्ति सच में इतनी है या फिर हलफनामे में जो राहुल गांधी ने अपनी संपत्ति दिखाई है वो झूठ का है? फिलहाल अब इस खबर पर आप क्या कहेंगे, हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।